जब कभी भी जीवन के अंदर कुछ समझ नहीं आए कि क्या करें क्या नहीं करें, तो अपने आप शांत रहिए, अकेले में बैठिए, थोड़ा सा चिंतन कीजिए, थोड़ा सा ध्यान कीजिए, थोड़ी सी आत्मसमीक्षा कीजिए कि कहाँ चूक हो रही है, क्यों मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ। तो आत्मचिंतन करेंगे, आत्मसमीक्षा करेंगे तो यकीनन कोई ना कोई हल आपके समक्ष आएगा और उस हल पर काम करेंगे तो सब कुछ अच्छा होता चला जाएगा। समस्या को समस्या समस्या करके उस पर उसको हावी नहीं होने देना अपने को, अपने को समस्या के समाधान पर काम करना है। आप कोई भी समस्या आ गई उसमें बात करोगे इसका क्या हल <coughs> हल हो सकता है, इसका क्या हल हो सकता है, तो कई सारे समाधान आपको नज़र आएंगे। किसी एक समाधान को पकड़ कर चलोगे तो समस्या का निस्तारण है जो हो जाएगा। चीज़ों को थोड़ा सा लाइटली लेने का अभ्यास करें या जीवन में लाइटली लेना सीखें आप। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त KaviAadiGanesh, स्वागत करता हूं। हिंदी साहित्य इतिहास की प्रश्नोत्तरी की कक्षा हमने प्रारंभ कर रखी है। 41 नंबर का वीडियो आज। इससे पहले कि 40 टेस्ट सीरीज आपने नहीं देखी तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और 3 बजे मैंने तीन पी एम के ऊपर 1st grade वालों के लिए क्लास डाली थी रस निष्पत्ति की, रस निष्पत्ति की। और यकीन जानिए साथियों, उतना जो मैटर है ऑथेंटिक कंटेंट और इतना कंप्लीट आपको किसी गाइड में भी है जो नहीं मिलेगा, आप ढूंढ सकते हैं, ठीक है। तो 3 बजे वाली क्लास 1st grade के, केवल 1st grade वालों के लिए, जिन्होंने नहीं देखी तो देख लीजिएगा आप। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, KaviAadiGanesh हिंदी नाम से है, जिस पर 8000 से अधिक लोग जुड़ चुके हैं। यहाँ पर भी मैं सवाल, सूचना वगैरह डालता है जो रहता हूँ। देखिए साथियों, सब लोग अपनी तरफ से अच्छा पढ़ाते हैं। कई लोग ऐप पर कोर्स सेल करते हैं जिनकी फ़ीस काफ़ी हो काफ़ी होती है और सभी गुरुजन अच्छा पढ़ाते हैं। लेकिन मेरा एक प्रयास है कि निःशुल्क रूप से बेस्ट से बेस्ट कंटेंट उन साथियों तक डिलीवर करूं जो ज़रूरतमंद साथी है, किसी भी कारणवश कोर्स नहीं खरीद पाते हैं या उनको कुछ चीज़ें समझ नहीं आती। तो मेरा प्रयास है कि बहुत अच्छे से, बिल्कुल साधारण ढंग से आपको समझाऊं भी और बेस्ट से बेस्ट कंटेंट आपको दूं। अब आपको ये मेरा प्रयास किस प्रकार का कैसा लगता है वो तो आपको ही पता है, कमेंट करके बताया करें। अच्छा लगता है तो फिर लाइक भी किया करें वीडियो को और शेयर करके सभी को जोड़ा करें, क्योंकि जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतने ज़्यादा साथी जुड़ पाएंगे और उतनी ज़्यादा ही मदद हो पाएगी। चलिए सवाल देखते हैं। ये सवाल मैंने आपसे कल पूछा था कि रूपकों का बादशाह किसे कहा जाता है, तो बहुत साथियों ने कमेंट करके जवाब भी दिया था, रूपकों का बादशाह है जो तुलसीदास साहब को कहा जाता है। बहुत सारे साथियों ने जवाब दिया था, ठीक है। ये तो हो गया कल वाला सवाल।
आज के सवाल में बात करते हैं कि मैं नारी, मैं नारी अपावन प्रभु जग पावन, रावण रिपुजन सुखदाई, और राजीव बिलोचन भव भय मोचन पाही पाही सर नहीं आई। रामचरित मानस की जो ये चौपाई है, इसमें व्यक्त विचार किस पात्र का है? कौन सा पात्र है जो ये कह रहा है? अहल्या, शबरी, तारा या फिर मंदोदरी? बताइए। मैं नारी अपावन प्रभु जग पावन, रावण रिपुजन सुखदाई, राजीव बिलोचन भव भय मोचन पाही पाही सर नहीं आई। किसकी, किस पात्र का ये व्यक्त विचार है? तो उत्तर हो जाएगा अहल्या का। अहल्या का ये विचार है साहब, ठीक है। आपने, आपको पता है कि अहल्या ने ये व्यक्त विचार किया था, तो जब भगवान श्री राम अपने, अपनी पत्नी सीता माता के साथ में, अनुज लक्ष्मण के साथ में चौदह वर्षों के वनवास हेतु वन को गए थे, उस समय भगवान श्री राम ने श्रापित जो अहल्या थी, अहल्या की अपने पवित्र चरणों से छूकर क्या पुनः मानव जीवन उसको प्रदान किया था। उस समय क्या ये प्रसंग आता है। अगला सवाल देखिए, तुलसीदास की किस रचना का संबंध ज्योतिष से है? कौन सी वो रचना जिसका संबंध क्या है? ज्योतिष से है। रामलला नहचू का, जानकी मंगल का, हनुमान बाहु का या फिर रामाज्ञा प्रश्नावली का? तो बताइए कौन सी वो रचना है? उत्तर हो जाएगा डी, रामाज्ञा प्रश्नावली। ये क्या है? एक ज्योतिष ग्रंथ है, ज्योतिष ग्रंथ कह सकते हैं या फिर इसका संबंध ज्योतिष से है। ठीक बात। रामलला नहचू की हम बात करेंगे, इसमें क्या मिलता है फिर? चलो आपने <coughs> बता दिया गुरुजी रामाज्ञा प्रश्नावली में तो ज्योतिष संबंधित रचना है एक, इसमें क्या? तो संस्कारों पर स्त्री गीत अर्थात सोहर भगवान राम के जन्म के समय से संबंधित है। ये जो है रामलला नहचू, इसके अंदर क्या है? संस्कारों पर स्त्री गीत, कौन सा? सोहर। कौन सा गीत? सोहर, ठीक है। और भगवान राम के जन्म के समय से ये क्या है? संबंधित है। राम के जन्म से क्या है? संबंधित है। ठीक है बात, ये ध्यान में रखना। जानकी मंगल की अगर हम बात करें तो भगवान राम सीता के विवाह का वर्णन है। जानकी मंगल में क्या है? भगवान अपने राम सीता जो है, इनका क्या जो विवाह था, इसका क्या मिलता है वर्णन यहाँ पर जानकी मंगल में देखने को <coughs> मिलता है। हनुमान बाहुक इस रचना के विषय में कई बार पूछा जाता है कि हनुमान बाहुक क्यों लिखी, कैसे लिखी, क्या लिखी। तो बाहु अपनी भुजाओं की पीड़ा से मुक्ति के लिए हनुमान जी की स्तुति की गई है। बाहु पीड़ा से, हनुमान बाहुक में क्या है? बाहु पीड़ा से मुक्ति के लिए मुक्ति के लिए। ठीक है बात, ये हो गया चारों का विवरण अपने। अगला सवाल देखिए, इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास साहब की है? इनमें से कौन सी रचना बाबा तुलसी की है? राम ध्यान मंजरी, पहले भी मैंने वीडियो में बताया था, अगर ध्यान हो तो। राम सतसई, कृष्ण गीतावली, श्री रामार्चन पद्धति। तो इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास साहब की है? उत्तर हो जाएगा, आसान है, कृष्ण गीतावली। इतनी बार बता दिया है, कृष्ण गीतावली। ठीक है गुरुजी, कृष्ण गीतावली तुलसीदास साहब की हो गई। अब आगे बताओ तो राम ध्यान मंजरी किसकी है? ये पिछले वाली वीडियो <coughs> वीडियो जो मैंने बताई थी, याद हो तो, तो स्वामी अग्रदास साहब, स्वामी अग्रदास साहब की राम ध्यान मंजरी। ठीक है गुरुजी, ये भी हो गई। और श्री रामार्चन पद्धति की मैं बात करूं तो किसकी है रामार्चन पद्धति? रामानंद साहब की। यह भी हमने रामानंद साहब की रचनाओं के अंदर, इनके जीवन के अंदर थोड़ा सा देखा था पिछली वीडियो में सवाल में। ठीक है, यह हो गई। और राम ध्यान मंजरी यह हो ही गई अपने स्वामी अग्रदास साहब की, कृष्ण गीतावली तुलसीदास साहब की है, रामार्चन पद्धति रामानंद की। जो राम सतसई है, राम सतसई के बारे में जो शिव सिंह सेंगर है, राम सतसई के बारे में शिव सिंह सेंगर साहब जो हैं अपने, शिव सिंह सेंगर, इन्होंने कहा कि जो राम सतसई है ये किसकी रचना है? तुलसीदास साहब की रचना है। किसकी रचना बताई? तुलसीदास साहब की रचना बताई। राम सतसई को भी किसने? शिव सिंह सेंगर ने। ये ध्यान में आप रखना। अगला सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है, कई बार पूछा गया है। कबीर कानी, कबीर कानी राखी नहीं, वर्णाश्रम शट दर्शनी। ये कथन किसका है, किसने कहा? कबीर कानी राखी नहीं, वर्णाश्रम शट दर्शनी। रैदास साहब का, मलूक दास का, नाभादास का या फिर प्रियादास का? तो किनका है ये कथन? ये कथन हो जाएगा साहब अपने <coughs> नाभादास का। किनका? नाभादास जी का हो जाएगा। और नाभादास जी कौन से हैं? राम भक्ति शाखा के कवि हैं। अगर इनकी भक-, शाखा पूछ ले जाए तो राम भक्ति शाखा कवि हैं। इस कवि इनके लगभग पंद्रह सौ पिचासी के लगभग भक्तमाल की रचना की थी इन्होंने। जीवनी परक ग्रंथ है, ठीक है। तो इन्होंने कहा था कबीर के संदर्भ में ये, तो नाभादास जी ने कहा था कबीर के संदर्भ में ये बात, ठीक है। लेकिन ये तो बात हो गई, और नाभादास जी ने तुलसी के संदर्भ में भी कहा है, तो ये तो कबीर के संदर्भ में हो गया। तुलसी के संदर्भ में ये कहते हैं क्या कि कली कुटिल जीव, ये मैंने एक वीडियो में बताया था, कली कुटिल, कली कुटिल जीव निस्तार ही वाल्मीकि तुलसी भयो। पिछले वीडियो में मैंने बताया था, निस्तार ही वाल्मीकि, वाल्मीकि तुलसी भयो। अब तुलसी नाम आ गया तो आप तुलसीदास मत समझ लेना, ये पंक्ति तुलसी साहब के विषय में कही थी। किसके विषय में? तो कब नाभादास ने कबीर का नि राख नहीं वर्णाश्रम षट दर्शनी, ये तो कबीर साहब के संबंध में कही। और कली कुटिल जीव निस्तार ही वाल्मीकि तुलसी भयो, ये तुलसी बाबा के संबंध में कहा था नाभादास ने। और प्रियादास ने भक्तमाल की टीका लिखी है। तो भक्तमाल की टीका किसने लिखी? <coughs> प्रियादास ने लिखी, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। अगला सवाल है, राम और सीता के विवाह के अवसर पर किस कवि ने मिथिला की स्त्रियों से गारी गीत है जो गवाया है? एक जो यूट्यूब चैनल है मैथिली ठाकुर वाला, अगर मैथिली ठाकुर के वीडियोज़ वगैरह आप सुनते हो, उनके गीत वगैरह सुनते हो, तो इस सवाल का उत्तर भी आप आसानी से दे पाओगे। राम और सीता के विवाह के अवसर पर किस कवि ने मिथिला की स्त्री से गारी गीत है जो गालियाँ जो दी जाती है वो वहाँ के क्षेत्र में? तुलसीदास साहब से, अग्रदास, केशवदास, प्राणचंद चौहान। तो यहाँ उत्तर हो जाएगा कौन? केशव। केशवदास साहब ने राम और सीता के विवाह के अवसर पर मिथिला की जो स्त्री उनसे गारी गीत गवाया है। केशवदास कृत कौन सी है? एक महत्वपूर्ण रचना राम चंद्रिका, और भी बहुत है रामचंद्रिका। तो ये प्रबंध काव्य है जो कि भगवान श्री राम के चरित्र पर आधारित है। क्या है ये? एक प्रबंध काव्य है, आधारित किस पर है? राम के चरित्र पर, ठीक है। और इसमें प्रकाश पूछ ले कितने प्रकाश है इसमें, तो उनतालीस प्रकाश है जो देखने को मिलते हैं इसमें, उनतालीस प्रकाश, ठीक है बात। तो ये थे इस आज की वीडियो में सवाल। अब आपसे एक सवाल पूछता हूं मैं, सवाल आपके लिए ये है, रामचरितमानस से किस संवाद का संबंध नहीं है? सवाल क्या है? रामचरितमानस में तीन चार संवाद देखने को मिलते हैं, तो ये सवाल आपके लिए है, रामचरित मानस, रामचरितमानस से किस संवाद का संबंध नहीं है? विकल्प सुन लीजिएगा। पहला विकल्प है आपके शिव पार्वती संवाद। आपको बताएं कौन सा संवाद संबंधित <coughs> नहीं है रामचरितमानस से? अपने शिव पार्वती का संवाद। दूसरा विकल्प है आपके समक्ष याज्ञवल्क्य और भारद्वाज संवाद, याज्ञवल्क्य और भारद्वाज संवाद। तीसरा राम सीता संवाद, तीसरा अपने राम सीता संवाद। चौथा है काक भुशुंडी गरुड़ संवाद, काक भुशुंडी गरुड़ संवाद। इनमें से रामचरितमानस से किस संवाद का संबंध है जो नहीं है, यह आप कमेंट करके बताना। और साथियों यकीन दिलाता हूं, अगर नियमित रूप से परीक्षा तक इस सीरीज से जुड़े रहे तो आपके बहुत सा साहित्य इतिहास मजबूत हो जाएगा, बहुत से सवाल आपको आने लग जाएंगे और घूम फिर कर यही सवाल आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलते हैं। अच्छा लगा मेरा यह प्रयास तो लाइक कीजिए और मेरी क्लासेज कैसी लगती है आपको ये भी कमेंट करके बता <coughs> बताया करें। सभी साथियों को शेयर करके जोड़ें ताकि उनकी भी मदद हो। पहली बार देखने वाले साथी सब्सक्राइब कर लें, घंटी वाले निशान पर क्लिक कर ऑल पर क्लिक कर लें ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा। KaviAadiGanesh हिंदी नाम से है, 8000 से अधिक लोग हैं जो जुड़ चुके हैं। पढ़ाई को लेकर आपकी कोई भी समस्या है तो मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है आदि की आवाज़। दूसरा यूट्यूब चैनल है आदि की आवाज़। यहाँ पर पढ़ाई से संबंधित बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियो डाले गए हैं और समय-समय पर मैं डालता रहता हूँ। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।